लेफ्ट, राइट, चैप्टर नमबर 22D वर्स, फिर्स्ट वन थम्, थम्, थम् का मतलब होता है अंगु थाम्, सेकंड वन इस फिंगर्स, फिंगर्स का मतलब होता है अंग्लिया, थाम्, फिटर्स वन इस पिक्चर्स, पिक्चर्स का मिंनदी में बोले है चित्र, फि explored का मतलब होता है पीछे, Sixth one is Front F-R-O-N-T Front Front का मतलब होता है सामने Seventh one is Outline O-U-T Out L-I-N-T Line Outline Outline को हिंदी में बोलते रूप रेखा Eighth one is Left Hand L-A-F-T Left H-A-N-D Hand Left Hand Left Hand का मतलब होता है बाया हाज उसके बाद है Right Hand R-I-G-H-T H-A-N-D Hand Right Hand Right Hand को हिंदी में बोलते हैं दाया हाज And last one is Around A-R-O-U-N-D Around Around का मतलब होता है चारो और Hello Students Today we will study chapter number 22 Left Right So let's begin Given below is the picture of a hand तो बच्चो देखो यहाँ पर नीचे यह picture हमें दिखा ही दे रहा है वो किसका है? Hand का मतलब की हाथ का Place your hand on it So that palm faces the paper क्या आपको क्या करना है? आपका हाथ लेकि वहाँ पर रखना है चोई आपकी palm है वो face करें किसके उपर यह paper की तरफ जैसे पिक्चर में हमें दिखाया गया है Your thumb and finger should be placed on those drawn in the pictures क्या आपका thumb और आपके fingers जहाँ पर पिक्चर में ड्रो किये गए है जैसे कि यहां पर four fingers है और नीचे यांबर साइड में थोड़ा सा thumb दिखाई दे रहे है वहाँ पर आपका अपना thumb रखना है और exactly उसी तरह से करना है देखो student इस तरह से पूरा picture है और आपको इस तरह से आथ रखना है और देखना है जो हाथ आपका fix हो रहा है इस पिक्चर के उपर जो आगे देखा था तो उसका मतलब क्या है क्यों आपका कौन सा hand है येस आपका right hand है प्लेश योर अधर हैंड ओन पेज इन योर notebook and trace its outline with your right hand to get a picture तो आपको क्या करना है एक notebook में एक page लेना है वहाँ पर आपका left hand को आपको क्या करना है trace करना है और उसके outline रोग करनी है एक picture लेने के लिए जो hand आपने जिसका ये outline trace की गई है वो कौन सा hand है येस वो आपका left hand है तो देखो बच्चों यहाँ पर एक song दिया गया है let's sing let us sing a song put your right hand in put your right hand out कि अपना right hand अंदर रखो अपना right hand बाहर निकालो put your right hand in and just turn around कि right hand अंदर रखो और फिर turn around मलब के उसको घूमो put your left hand in put your left hand out कि अपना left hand अंदर रखो और अपना left hand बाहर निकालो put your left hand in and just turned around एक छोटी सी यहां पर poem दी गई है तो बच्चो यह poem आपको कैसी लगी similarly sing for the right and left foot तो बच्चो जिस तरह से हमने यह right hand और left hand का song गाया है उसी तरह से आपको right और left foot के बारे में song बना कर गाना है अब क्या लिखा है now look in your classroom and tell कि अपने classroom में देखो और बता लेकिन आप सब तो classroom में नहीं हो तो आपको क्या करना है अपने घर में आपके आसपास को आने हो देखना है और बताना है तो let's see what is the first question what is there on your left कि आपके left के सरफ क्या है उसके बार क्या है what things are there behind you तो आपके पीछे कौन कौन सी चीज़े है बच्चो behind का मतलब होता है पीछे on whose left side are you sitting आप कौन से लोग है जिसके left side आप बैठे हो what is there on your right कि आपके right की तरफ क्या है तो आपको देखना है और identify करना है who is sitting on your right कि आपके right की तरफ कौन बैठा है what is in front of you कि आपके सामने क्या है and last one is on whose right are you sitting कि आपको कौन से person है जिसके right की side आप बैठे हो this is a picture with ruchera in the center तो बच्चो अभी आपको दिखाई नहीं दे रहा है लेकिन यहाँ पर मैं आपको picture अभी दिखाऊंगी एक girl है उसका नाम क्या है ruchera वो कहाँ बर बैठे है center में center में लगकी बीच में बैठी है in this picture draw कि इस picture मैं आपको क्या draw करना है a book behind ruchera कि यह ruchera के पीछे क्या होना चाहिए book and animals on ruchera's right राइट की तरफ क्या होना चाहिए कोई एक animal होना चाहिए a chair on ruchera's left और left की तरफ क्या होना चाहिए a tree in front of ruchera और ruchera के सामनी की तरफ क्या होना चाहिए एक tree होना चाहिए जिस सारी आपको draw करनी है देखो बच्चो यह picture है ruchera का यह box नहीं गए 1,2,3,4 और बीच में ruchera बैठी हुई है इसमें आपको अलग-अलग जिस चैसे में उपर आपको बवला उस तरह से करनी है कि behind क्या होना चाहिए book, right की तरफ क्या होना चाहिए कोई एक animal आप अपनी choice का row कर सकते हो और left की तरफ एक chair होनी चाहिए और उसके सामने एक tree होना चाहिए तो यह drawing आपको complete करना है guide ruchera from home to school तो बच्चों यहां पर आपको क्या करना है यह ruchera नाम की जो girl है उसको आपको guide करना है कहां से लेकर home से लेकर school तब find the school in the picture तो पहले आपको क्या करना है यह नीचे जो pictures दिये गए हैं आपकी book में वहां पर आपको school find out करनी है उसके बाद क्या करना है also find the way from ruchera's home to her school फिर आपको find करना है ruchera के घर से उसकी school कहां पर है वो now with a color pencil trace the way from ruchera's home to her school एक color pencil से आपको क्या करना है उसके घर से उसकी school पर पहुँचने का जो रास्ता है वहां पर आपको trace करना है और दिखाना है देखो बच्चो यह picture दिया गया है यहां पर देख रुचेरा's house लिखा हुआ है मतलब कि यह रुचेरा का घर है यहां पर उसकी school बदाई गई है दिखाई गई है तो किस तरह से जाती है वह आपको trace करके दिखाना है और आपको देखना है कि रास्ते में उसकूल पर पहुच दिया है तब तक कौन-कौन सी चीज़े आती है जैसे कि house आ रहा है hand pump यहां पड़री है park, well, post office, etc which places and things will ruchera find on her way from home to school write their names तो आपको क्या करना है तो आपको क्या करना है वो अपने घर से लेकर school पर चाती है तो कौन-कौन सी places और कौन-कौन सी चीज़े देखती है उसके नाम आपको यहां पर blank से वहां पर लिखने है तो आप लिख सकते हो house देखा, hand palm, tree, park, etc जो भी नाम है आगे picture में वो सारी यहां पर आपको लिखने है which of these places and things will she find on her right and which places on her left तो बच्चों दीखो भी अपने उपर जो नाम mention किये थे जैसे कि house, hand palm, tree, park, etc वो सारे चीज़ आपको क्या करने है डिवाइड करने कि कौन सी है वो right की तरफ आती है और कौन सी है, वो left की तरफ आती है Students, this is our last question How many times विल रूचेरा have to take a turn on her way from home to school कि रूचेरा आपने घर से school पर पहुँच दी है तब तक उसको कितने turn लेने परते हैं वो number आपको यहां पर mention करने हैं इस blank में तो students, यह chapter हमारा यहीं पर खतम होता है इसके बाद के वीडियो में हम हमारा chapter number 23 study करेंगे बाद के लिए है वो फो वो रहा